आपके घर में भी है लकड़ी का मंदिर तो जान लें वास्तु के ये नियम। इन दिनों अधिकतर लोग अपने घरों में लकड़ी से बना मंदिर स्थापित करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि वास्तु के अनुसार मंदिर की लकड़ी के लिए कौन सी लकड़ी शुभ मानी जाती है? आज की हमारी वीडियो इसी विषय में है। नमस्कार, मैं हूं निशा। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel my Jyotish में। घर में सबसे पवित्र स्थान मंदिर होता है। इन दिनों अधिकतर लोग अपने घरों में लकड़ी का मंदिर स्थापित कर रहे हैं, जिसमें से कुछ लोग घर की साज सज्जा बढ़ाने के लिए या कुछ लोग अपनी सहूलियत के अनुसार घर में लकड़ी का मंदिर स्थापित करते हैं। लकड़ी का मंदिर स्थापित करने के लिए वास्तु के कुछ नियम हैं। वास्तु के अनुसार घर में लकड़ी का मंदिर शुभ है या अशुभ, वह इस बात पर निर्भर करता है कि मंदिर कौन सी लकड़ी से बनाया गया है। कहा जाता है कि घर में मंदिर के लिए शीशम या सागौन की लकड़ी ही शुभ मानी जाती है। इसके अलावा आपको इन लकड़ियों में यह भी ध्यान देना होगा कि इनमें दीमक ना लगा हो। ध्यान रखें कि जो लकड़ी का बना हुआ मंदिर आप घर में रख रहे हैं वह पूर्व दिशा या पूर्व पश्चिम दिशा में ही रखा जाए। यह सिर्फ लकड़ी के मंदिर के लिए नहीं बल्कि हर एक मंदिर के लिए लागू होता है। इस दिशा में मंदिर रखने से आपका मुख सूर्योदय की दिशा यानी कि पूर्व दिशा में होगा और पूर्व दिशा को तो धार्मिक दृष्टि से भी शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि यदि आप घर में नया मंदिर स्थापित कर रहे हैं तो इसके लिए सोमवार, गुरुवार, बुधवार और शुक्रवार का दिन शुभ होता है। मंदिर में पीला या लाल कपड़ा बिछा कर रखें और धूल ना बैठने दें। धार्मिक दृष्टि से यह शुभता का प्रतीक होती है। आपका घर का मंदिर बाथरूम और शयन कक्ष में नहीं होना चाहिए। तो ये थे घर में लकड़ी के मंदिर के लिए वास्तु के कुछ उपाय। यदि आपके पास इससे संबंधित कोई सवाल है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी प्रकार की अन्य वीडियो के साथ बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।